Dear student, welcome to all. जैसा कि आप सब जानते हैं CBSE board के हम लोग NCERT पढ़ रहे हैं। class 10th biology chapter चल रहा है, क्लास चैप्टर फर्स्ट है लाइफ प्रोसेस। तो इसमें जो टॉपिक आज की है वो है डाइजेस्टिव सिस्टम, enzyme of digestive system या डाइजेस्टिव सिस्टम के एंजाइम के बारे में पढ़ना है। इसके फर्स्ट वीडियो में आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगी। क्लास फोर्थ में आप देखेंगे, क्लास फोर्थ जो है तो उस डिस्क्रिप्शन को आप खोलेंगे तो इसके पहले का एक सेगमेंट यानी डाइजेस्टिव सिस्टम और उससे रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं वो वहाँ पे आपको मिल जाएंगी। विथ साथ में आप pdf भी डाउनलोड कर सकते हैं। इस क्लास को आप यहाँ पे पढ़ लीजिए और साथ में इसका भी pdf नीचे आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए यहाँ पे हम लोगों को ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ना। जैसा कि आप लोगों को मैंने बताया था कि ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम में जो डाइजेस्टिव सिस्टम को टू पार्ट्स में बांटा गया है, पिछले क्लास में हम लोग पढ़े थे क्लास फोर्थ में, एक क्लास फाइव है। तो क्लास फोर्थ में जब हम लोग पढ़े थे, क्लास फोर्थ मतलब जो सेगमेंट वीडियो का सेगमेंट है, ऐसा नहीं क्लास फोर्थ वाला फोर नहीं, ये वीडियो सेगमेंट के क्लास फोर में हम लोग उसको डिस्क्राइब किए थे। तो ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम में जो बात हुई थी, ह्यूमन डाइजेस्टिव सिस्टम में हम लोग पढ़े थे कि इसको टू पार्ट्स में बांट देते हैं। एक को कहते हैं एलिमेंट्री कैनाल और सेकंड को कहते हैं human digestive gland. Digestive gland का वीडियो, ये आपका जो वीडियो चल रहा है Digestive gland में, मेनली हम लोग थ्री Digestive gland को पढ़ेंगे। यहाँ पे एक को पढ़ेंगे सेलेबरी ग्लैंड को, दूसरी हमारी ग्लैंड है पैंक्रियाज और तीसरी ग्लैंड है लीवर, जो कि यहाँ पे इंक्लूड नहीं है, ठीक है। तो तीन ग्लैंड है, एक उसके बाद कौन है, लीवर है, ठीक। लीवर से बाइल जूस निकलता है, चूंकि एंजाइम नहीं निकलती, एंजाइम का वीडियो था, बाइल जूस निकलता है जो फैट के डाइजेशन में हेल्प करता है, उसको बाद में हम बताते हैं आपको। तो ये तीन तरह के आपके ग्लैंड हैं, यहाँ पे हमको पढ़ना है, लेकिन बेसिकली हर एक ग्लैंड के बारे में पढ़ेंगे। चूँकि जो बेसिक वन वर्ड्स क्वेश्चन आते हैं या एक नंबर के जो मार्क के क्वेश्चन आते हैं या एसर्शन और रीजन का जो क्वेश्चन आता है, उस क्वेश्चन को करने के लिए आपको सब कुछ जानना काफ़ी ज़रूरी है, क्योंकि एसर्शन रीजन तभी हो सकता है जब आप उसको पूर्णतः जानते रहेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले जो हम लोग पढ़े थे सेलेबरी ग्लैंड, आपने पिछले वीडियो में जब देखेंगे तो वहाँ पे आपको Digestive gland का सिस्टम वो मिल जाएगा डायग्राम। तो उसमें देखेंगे कि सेलेबरी ग्लैंड तीन होती हैं, तीन पेयर पाई जाती हैं। कहाँ पाई जाती हैं? थ्री पेयर होती हैं। कहाँ पाई जाती हैं? माउथ में पाई जाती हैं। कहाँ पाई जाती हैं? बकल कैविटी में। कहाँ पाई जाती हैं? बकल कैविटी में पाई जाती हैं। तो कह रहा है कि सेलेबरी ग्लैंड कहाँ पाई जाती हैं? बकल कैविटी में पाई जाती हैं। थ्री पेयर होती हैं और यहाँ से एक एंजाइम निकलती है जिसका नाम टाइलिन है या एमाइलेज एंजाइम कहते हैं। जिसका नाम क्या है? टाइलिन है या एमाइलेज एंजाइम कहते हैं। कहाँ पाई जाती हैं? माउथ में पाई जाती हैं। संख्या कितनी होती है? थ्री पेयर होती हैं। टोटल नंबर कितने हो जाते हैं? सिक्स हो जाते हैं।
इससे एक एंजाइम निकलती है जो आपके मुंह में सलाइवा बनता है, जिसे लार कहते हैं। आप जो लार बनती है उस एंजाइम की सहायता से बनती है, सलिवरी ग्लैंड से ही निकलती है लार। और इसका मेन काम होता है, उसमें एक एंजाइम पाई जाती है जिसका नाम क्या है, टाइलिन है या एमाइलेज कहते हैं। और इसका काम होता है जो आप स्टार्च खाते हैं यानी ब्रेड खाते हैं, आप राइस खाते हैं, तो उसको क्या करता है, ब्रेक डाउन करना शुरू कर देता है, तोड़ना शुरू कर देता है। कार्बोहाइड्रेट से बने हुए प्रोडक्ट को यह तोड़ना शुरू कर देता है। इसी वजह से रोटी बहुत देर तक खाने से आपको क्या लगती है, मीठी लगती है। ठीक है, चावल को बहुत देर तक अगर आप च्यू च्यू करते हैं, चबाते हैं, तो कैसा लगता है आपको, मीठा लगता है। कारण यही होता है क्योंकि वहाँ पे एमाइलेज जो स्टार्च होता है वो स्टार्च ब्रेकडाउन होने लगता है। क्या फॉर्मेशन होता है, ग्लूकोज का फॉर्मेशन हो जाता है। किसका फॉर्मेशन हो जाता है, ग्लूकोज का। तो स्टार्च टूट करके क्या बना लेता है, ग्लूकोज बनाने लगता है। किसके प्रेजेंस में, एमाइलेज एंजाइम के कारण होता है। एंजाइम एक केमिकल सब्सटेंस होता है जो किसी प्रोडक्ट के रेट को या तो बढ़ा सकता है या तो घटा सकता है। क्लियर, आई होप कि आपको क्लियर हो गया। आप एक वीडियो और पढ़ेंगे क्लास सेकंड चैप्टर में। सेकंड चैप्टर तक जो भी आपका क्लास रहेगा, सेकंड चैप्टर में जब आप पढ़ेंगे तो सेकंड चैप्टर में पढ़ेंगे इंडोक्राइन ग्लैंड। तो वहाँ पे हम आपको बताएंगे कि ग्लैंड दो प्रकार की होती हैं। एक को कहते हैं एक्सोक्राइन ग्लैंड, क्राइन मीन्स होता है ग्लैंड, एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन। ठीक है, एक्सोक्राइन ग्लैंड का मतलब होता है जो ग्लैंड एंजाइम का सिक्रीशन करती हैं, जो ग्लैंड एंजाइम का सिक्रीशन करती हैं उसे एक्सोक्राइन ग्लैंड कहते हैं। एंजाइम का सिक्रीशन कैसे होता है, डक्ट में होता है। ठीक है, एंजाइम का सिक्रीशन कैसे होता है, डक्ट में होता है। जबकि जो एंडोक्राइन ग्लैंड होती हैं ये सीधे ब्लड में हार्मोन्स का सिक्रीशन करती हैं। एंडोक्राइन ग्लैंड से किसका सिक्रीशन होता है, हार्मोन्स। कई हार्मोन आप पढ़ेंगे तो उन सब में ग्लैंड पढ़ेंगे, नाइन एंडोक्राइन ग्लैंड पाई जाते हैं। तो उन सब का डिस्क्रिप्शन आप कहाँ पढ़ेंगे, दूसरे चैप्टर का जब क्लास आएगी तो उसमें पढ़ेंगे। अभी आप इसको एंजाइम के बारे में जानिए। तो सेलेब्री ग्लैंड क्या है, एक कैसी ग्लैंड है, एक्सोक्राइन ग्लैंड है। कैसी ग्लैंड है, एक्सोक्राइन ग्लैंड है। इसका काम क्या होता है, यह ग्लूकोज के ब्रेकडाउन में हेल्प करता है। दूसरा काम क्या है, इसमें एक एंजाइम पाई जाती है जो याद रखना है, उस एंजाइम का नाम क्या है, एमाइलेज एंजाइम है, जिसे टाइलिन भी कहा जाता है। आपकी बुक में भी टाइलिन लिखा गया है, तो आप वहां से देख सकते हैं। क्लियर। अब दूसरा जो सेगमेंट आता है, हमने आपको डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ाते वक्त बताया था कि एलिमेंट्री कैनाल अलग अलग जंक्शन पे अलग अलग पार्ट में डिवाइड हो गई। पहले पार्ट पे जो होता है उसका बकल कैविटी आती है। बकल कैविटी में दो आर्गन आते हैं, एक को कहते हैं तीथ और दूसरे को कहते हैं टंग। हमने पूरी तरह से तीथ के बारे में और टंग के बारे में क्लास मतलब इसके पहले वाले वीडियो में डिस्क्रिप्शन दिया है, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से आप पढ़ लीजिए, क्योंकि अगर उसको नहीं पढ़ेंगे तो ये वीडियो उतना बढ़िया से आप समझ में नहीं आएगा। हालांकि हम जोड़ने का भरपूर प्रयास करेंगे। तो बात कर रहे हैं कि वहाँ पे जो पहला जो आर्गन मिलता है वो मिलता है बकल कैविटी। बकल कैविटी में दो मेन आर्गन मिलते हैं आपको, तीथ और क्या मिलता है, टंग। और साथ में एक ग्लैंड मिलती है जिसका नाम क्या है? सेलेब्री ग्लैंड। एक ग्लैंड मिलती है जिसका नाम क्या है? सेलेब्री ग्लैंड। उसके बाद जो पाइप नीचे जाती है, जो फूड पाइप नीचे जाती है, उसे कहते हैं ओसोफेगस। ओसोफेगस नीचे जाता है। दूसरा जो आर्गन, मेन आर्गन मिलता है उसका नाम क्या है? स्टमक। स्टमक में मैंने आपसे बताया था कि स्टमक की बाल में दो बाल पाई जाती है, एक ग्लैंड पाई जाती है जहाँ से पेप्टिक जूस निकलता है और एक गैस्ट्रिक ग्लैंड पाई जाती है जो गैस्ट्रिक जूस का सिक्रीशन करती हैं। दोनों से दो प्रकार की enzymes निकलती हैं और उनके दो कार्य होते हैं। लेकिन उसके साथ ही एक चीज़ और आपको जानना है कि आपके स्टमक में एक केमिकल निकलता है जिसका नाम क्या है, एक एच सी एल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल का सिक्रीशन होता है और साथ में म्यूकस का सिक्रीशन होता है। यानी कितनी चीज़ों का सिक्रीशन होता है आपके पेट में? थ्री प्रोडक्ट का, एक तो enzymes का, दूसरा म्यूकस का और तीसरा एच सी एल का। थ्री प्रोडक्ट का आपके स्टमक में क्या होता है? सिक्रीशन होता है। और इन तीनों के अलग अलग काम है। एच सी एल आप जानते हैं कि हार्ड एसिड है। एच सी एल का काम होता है ब्रेकडाउन ऑफ सॉरी, एच सी एल आपके फूड मीडियम को कैसा बना देता है? एसिडिक बना देता है। एच सी एल क्या है? एसिडिक मीडियम है, तो आपके फूड प्रोडक्ट कैसा बना देता है? एसिडिक बना देता है। साथ में एक दूसरा काम क्या करता है कि अगर कोई भी बैक्टीरिया या वायरस किसी तरह से आपके स्टमक में चले जाते हैं तो उन्हें किल कर देता है। लेकिन होता क्या है कि बहुत सारे ऐसे बैक्टीरिया वायरस होते हैं जिसके ऊपर काइटिन या सेलुलोज की, याद रखिएगा काइटिन या सेलुलोज की, आपको याद होगा जब आप वो पढ़ रहे थे मोलस्का किंगडम पढ़ रहे थे तो उसमें काइटिन शब्द आया था, तो नाइन्थ में आपने पढ़ा था, तो काइटिन या सेलुलोज की बनी हुई लेयर पाई जाती है जिस लेयर की वजह से वो डिजॉल्व नहीं होते हैं और उसी वजह से जब वो डिजॉल्व नहीं होते हैं तो बैक्टीरिया वायरस बचे रह जाते हैं और आपके शरीर में हार्म पहुंचाते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं। सेकेंड कंडीशन, आपके एच सी एल में जब आप मीट खाते हैं तो मीट आपके पेट में डाइजेस्ट हो जाती है, चाहे वो आप कच्ची मीट खाएं या उसे पका के खाएं, दोनों कंडीशन में मीट आपके पेट में डाइजेस्ट हो जाती है। जबकि पेट खुद किसका बना हुआ, मीट का बना हुआ है, तो मीट डाइजेस्ट हो जाती है तो पेट क्यों नहीं डाइजेस्ट होता? उसका कारण ये होता है कि पेट की दीवारों पे जो वाल होती है स्टमक की, उसमें म्यूकस निकलता रहता है जो उसको डाइजेस्ट होने से क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है। और साथ में एक चीज़ और निकलती है, क्या निकलती है? पेप, पेप्सिन enzymes निकलती है। पेप्सिन enzymes का काम होता है प्रोटीन के डाइजेशन को इनिशिएटली स्टार्ट करा देता है। प्रोटीन का डाइजेशन कहाँ से स्टार्ट होता है? स्टमक से। तीन क्वेश्चन यहाँ पे और बनते हैं वन लाइनर, आप नोट कर लीजिए कहीं। पहला कि आपसे पूछा जाता है कि डाइजेशन कहाँ से स्टार्ट होता है, तो आप लिखेंगे बकल कैविटी से या माउथ से। डाइजेशन कहाँ से स्टार्ट होता है? माउथ से स्टार्ट होता है। सेकंड चीज़ें आपको बताना है कि आप कहेंगे कि प्रोटीन का डाइजेशन कहाँ से स्टार्ट होता है, एसर्शन और रीजन के लिए है, आप और कंसंट्रेट हो सुनिए।
पूछेगा कि प्रोटीन का डाइजेशन कहाँ से स्टार्ट होता है, तो आप वहाँ पे स्टिक करेंगे प्रोटीन का डाइजेशन स्टार्ट होता है स्टमक से, जबकि डाइजेशन कहाँ से स्टार्ट होता है? डाइजेशन स्टार्ट होता है बकल कैविटी से। किसका डाइजेशन होता है? स्टार्च का बकल कैविटी में। प्रोटीन का डाइजेशन स्टार्ट कहाँ से होता है? स्टार्ट होता है कहाँ से? स्टमक से। क्लियर। फैट का डाइजेशन कहाँ से स्टार्ट होता है? स्टमक से। मोस्टली डाइजेस्ट, डाइजेशन कहाँ होता है? स्टमक में होता है, लेकिन डाइजेशन लास्ट कहाँ होता है, एंड कहाँ होता है डाइजेशन का? तो स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है। चार पांच क्वेश्चन एक एक नंबर के हैं। तो यहाँ पर आ जाइए, तो आगे बढ़ते हैं। तो स्टमक में क्या होता है कि एक पेप्टिक ग्लैंड पाई जाती है। पेप्टिक ग्लैंड से एक एंजाइम निकलती है जिसका नाम क्या है? पेप्सिन। पेप्सिन एंजाइम प्रोटीन के डाइजेशन को स्टार्ट करा देता है। प्रोटीन का डाइजेशन यहाँ करता नहीं बल्कि स्टार्ट करा देता है। दूसरा होता है गैस्ट्रिक ग्लैंड। गैस्ट्रिक ग्लैंड क्या काम करता है? लाइपेज एंजाइम सिक्रीट करता है। लाइपेज एंजाइम फैट के डाइजेशन को स्टार्ट करा देता है। आगे बढ़ते हैं, फिर मिलती है आपको पेंक्रियाज। पेंक्रियाज जब हम वहाँ पढ़ेंगे, मैंने बताया ना कि आपको सेकंड चैप्टर में आप पढ़ेंगे एंडोक्राइन ग्लैंड, तो वहाँ पे आएगा ग्लैंड को दो पार्ट में बांटा गया, एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन। क्लियर। एक्सोक्राइन ग्लैंड के बाद इन दोनों का, जिसमें दोनों का फंक्शन पाया जाएगा, एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन का, उसे हम कहते हैं मिक्स्ड ग्लैंड। तो उसका एक ही एग्जाम्पल होगा मिक्स्ड ग्लैंड का, जिसका नाम क्या होगा? Pancreas. Pancreas is the mixed gland. Pancreas enzyme का भी सिक्रीशन करता है, साथ में पेंक्रियाज से तीन हार्मोन निकलते हैं। पेंक्रियाज से, सॉरी, पेंक्रियाज से दो हार्मोन मेनली निकलते हैं। एक का नाम है ग्लूकागान, ग्लूकागान और दूसरे का नाम क्या है? इंसुलिन। आपने सुना होगा डायबिटीज के कोई पेशेंट होते हैं तो उसको इंसुलिन का इंजेक्शन लगाया जाता है जो पेंक्रियाज से निकलता है। तो दो हार्मोन जो निकलते हैं ग्लूकागान और इंसुलिन, ये दोनों एंटागोनिस्टिक काम करते हैं, मतलब एक दूसरे के विपरीत काम करते हैं। तो ये दोनों हार्मोन निकलते हैं, साथ में एंजाइम भी चार प्रकार का निकलता है। इसी कारण इसे हम किस में रखते हैं? मिक्स्ड ग्लैंड में रखते हैं, जो कि ना तो एक एक्सोक्राइन जैसा बिहेवियर करता है और ना ही एंडोक्राइन जैसा बिहेवियर करता है, बल्कि ये दोनों जैसा बिहेवियर करता है। ठीक, एंजाइम का भी सिक्रीशन करता है और किसका सिक्रीशन करता है? हार्मोन का भी करता है। आप जब अपने डाइजेस्ट अगले वीडियो में, पिछले वीडियो में आप देखेंगे तो वहाँ पे ऐसे लीफ लाइक एक संरचना दिखेगी, ठीक है, बीच में स्टमक और इंटेस्टाइन के बीच में, उसी को हम क्या कहते हैं? पेंक्रियाज कहते हैं। तो पेंक्रियाज में बात करते हैं, एक यहाँ पे फिर एमाइलेज का सिक्रीशन होता है। जो एमाइलेज कहाँ निकल रहा था? सलाइवरी ग्लैंड से, वही एमाइलेज रिटर्न कहाँ से निकल रहा है? पेंक्रियाज से। अब यहाँ पे क्या होगा, आपको थोड़ा सा समझना होगा। समझना एक है कि स्टार्च को, सॉरी, यहाँ से समझिए कि जो है इसको कार्बोहाइड्रेट को, थोड़ा सा रुक जाइए अभी आपको समझ में आए। कार्बोहाइड्रेट को क्या काम करते हैं, हाइड्रेट को, कार्बोहाइड्रेट को हम कहते हैं, एक सेकेंड, कार्बोहाइड्रेट को हम कहते हैं सैकराइड। क्या कहते हैं इसको? सैकराइड कहते हैं। क्या कहते हैं?
सैकेराइड कहते हैं। कार्बोहाइड्रेट क्या कहते हैं? सैकेराइड कहते हैं। क्लियर? सैकेराइड अपने यूनिट के आधार पे, अपने यूनिट के मिलने के आधार पे तीन प्रकार की होती हैं। कितने प्रकार की होती हैं? तीन प्रकार की। कितने प्रकार की? तीन। कितने प्रकार की हो जाती हैं? तीन प्रकार की। एक को हम क्या कहते हैं? मोनोसैकेराइड। क्या कहते हैं? एक सेकेंड, एक को हम कहते हैं मोनोसैकेराइड। क्या कहते हैं? मोनोसैकेराइड। दूसरे को क्या कहते हैं? डाइसैकेराइड। और तीसरे को क्या कहते हैं? पॉलीसैकेराइड। मैंने आपको एक वीडियो में बताया था। एक को कहते हैं मोनोसैकेराइड, इसमें मॉलिक्यूल एक पाए जाते हैं, जिसमें दो दो मॉलिक्यूल पाए जाते हैं उसे कहते हैं डाइसैकेराइड, और जिसमें बहुत सारे मॉलिक्यूल पाए जाते हैं उसे क्या कहते हैं? पॉलीसैकेराइड। पॉलीसैकेराइड में जाते हैं, अभी सबका एग्जाम्पल हम बताएंगे, पहले पॉलीसैकेराइड का देख लेते हैं। पॉलीसैकेराइड में जाते हैं तो पॉलीसैकेराइड का इसके लिए कलर ये ले लेते हैं। हाँ चलिए, पॉलीसैकेराइड को हम तीन भागों में बांट सकते हैं। कितने भागों में? तीन भागों में। एक को क्या कहते हैं? सेलुलोज। एक सेकेंड, एक को क्या कहते हैं? एक मिनट, एक को हम कहते हैं, देखिए फिर से देखते हैं, कार्बोहाइड्रेट को किस में बांट देते हैं? कार्बोहाइड्रेट को हम लोग क्या कहते हैं? सिंपल, अरे यार क्या, एक सेकंड रुक जाओ बस। कार्बोहाइड्रेट को हम लोग सिंपल भाषा में कार्बोहाइड्रेट को कहते हैं सेकेराइड। ठीक, कार्बोहाइड्रेट है, कार्बोहाइड्रेट को सिंपल भाषा में हम लोग क्या कहते हैं? सेकेराइड कहते हैं। सेकेराइड कितने प्रकार की होती हैं? अपने यूनिट के आधार पे तीन प्रकार की होती हैं। एक को कहते हैं मोनोसेकेराइड, दूसरे को कहते हैं डाइसैकेराइड और तीसरे को कहते हैं पॉलीसेकेराइड। मोनोसेकेराइड में कार्ब-, कार्बोहाइड्रेट या सेकेराइड के कितने मॉलिक्यूल होते हैं? वन वन होते हैं। ठीक, ठीक, जैसे लाइपेज है, न, क्या कह सकते हैं आप इसको, कह सकते हैं, एक मिनट बता रहे हैं। इसमें अगर आप जाते हैं मोनोसेकेराइड में, तो मोनोसेकेराइड में आप ट्रायोज शर्करा है, पेंटोज शुगर है, ठीक है, हेक्सोज शुगर जिसे ग्लूकोज कहते हैं, ये सब किसके एग्जाम्पल हैं? पॉलीसेकेराइड के। पेंटोज, हेक्सोज, ट्रायोज, ठीक है, हेप्टोज, ये सब किसकी शर्करा है? मोनोसेकेराइड की। डाइसैकेराइड में जाते हैं तो आपको तीन मिलते हैं, लाइप लाइपेज मिलता है, ठीक, उसके बाद आपको मिल जाता है सुक्रोज मिल जाता है, ठीक, तो सुक्रोज है, लाइपोज है और क्या हो गए, सुक्रोज है, लाइपोज है, तो ये सब किसमें। और पॉलीसेकेराइड की बात करते हैं, तीसरा है कौन सा? पॉलीसेकेराइड। इसी को मेनली जानना है, पॉलीसेकेराइड आपको यही जानना मेनली जरूरी है, बाकी उन दोनों के चक्कर में मत पड़िए। पॉलीसेकेराइड की बात करते हैं, पॉलीसेकेराइड को तीन भागों में बांटा गया, सेलुलोज है, स्टार्च है, ये दो ऐसे पॉलीसेकेराइड हैं जो प्लांट पॉलीसेकेराइड हैं। कौन से पॉलीसेकेराइड हैं? प्लांट पॉलीसेकेराइड हैं। और तीसरा है ग्लाइकोजन। ग्लाइकोजन ग्लाइकोजन तीन पॉलीसेकेराइड होते हैं जो कार्बोहाइड्रेट के बहुत सारे मॉलिक्यूलों के मिलने से बनते हैं। तो ग्लाइकोजन कैसा पॉलीसेकेराइड होता है? एनिमल पॉलीसेकेराइड होता है। आपको यही याद रखना है। देखिए पॉलीसेकेराइड थ्री टाइप के होते हैं। पहले को कहते हैं सेलुलोज, प्लांट में पाया जाता है। स्टार्च प्लांट में पाए जाते हैं। ग्लाइकोजन ये एनिमल कार्बोहाइड्रेट कह सकते हैं या एनिमल पॉलीसेकेराइड कह सकते हैं आप। तो अब बात क्या है कि जो पॉलीसेकेराइड था, पहले पॉलीसेकेराइड किससे बना? पॉलीसेकेराइड बना पहले एक मालिक्यूल जब मिला होगा, दो मालिक्यूल होंगे। जब दो मालिक्यूल होंगे तो इसका नाम क्या हो जाएगा? डाइसेकेराइड। और फिर डाइसेकेराइड में जब एक मालिक्यूल और जुड़ जाएगा तो क्या हो जाएगा? पॉलीसेकेराइड हो जाएगा। दो से ज़्यादा मालिक्यूल होंगे तो पॉलीसेकेराइड कहेंगे। क्लियर? तो जैसे ही इन बनते हैं कोई प्रोडक्ट उसी तरह से टूटता भी है। तो पहले किस में टूटेगा? डाइसेकेराइड में, फिर किसमें टूटेगा? मोनोसेकेराइड में। क्लियर? पहले टूटेगा डाइसेकेराइड में, फिर टूटेगा मोनोसेकेराइड में। अब यहाँ पे देखते हैं तो कह रहा है पैंक्रियाज से निकलने वाला प्रोडक्ट पहला कौन सा है? एमाइलेज है। कौन सा प्रोडक्ट है? एमाइलेज है। एमाइलेज किसको निकाल लेगा? ये एमाइलेज का काम होगा, एमाइलेज एंजाइम निकलेगी और एमाइलेज एंजाइम स्टार्च को, स्टार्च एंड ग्लाइकोजन, स्टार्च कौन सा है? प्लांट पॉलीसेकेराइड है और ग्लाइकोजन कौन सा है? एनिमल पॉलीसेकेराइड है। अगर हम प्लांट का कोई प्रोडक्ट खाएंगे या मीट का प्रोडक्ट कोई खाएंगे, एनिमल का कोई प्रोडक्ट खाएंगे, मीट खाएंगे, ठीक, तो दोनों प्रोडक्ट को ये क्या काम करेगा? डाइजेस्ट कर देगा। किसमें? डाइसेकेराइड में। किसमें तोड़ेगा? डाइसेकेराइड में। याद रखिएगा कि पॉलीसेकेराइड जब भी ब्रेकडाउन होगी तो पहले डाइसेकेराइड में, फिर डाइसेकेराइड लास्ट में ब्रेकडाउन हो जाएगी किसमें? मोनोसेकेराइड में। क्लियर हुआ? तो अभी ब्रेकडाउन स्टार्ट हुआ कहाँ से? माउथ से। लेकिन जैसे ही पैंक्रियाज एंजाइम मिल, पैंक्रियाजिक, पैंक्रियाटिक जूस या पैंक्रियाटिक एंजाइम मिलता है, स्टार्च किसमें ब्रेकडाउन कर जाता है? डाइसेकेराइड में ब्रेकडाउन कर जाता है। सेकेंड एंजाइम आती है जिसका नाम क्या है? लाइपेज। लाइपेज पेट में भी मिला था एक बार, फिर यहाँ पे मिल रहा है। लाइपेज का काम क्या होता है? फैट को फैटी एसिड में तोड़ देता है। फैट को किसमें तोड़ देता है? फैटी एसिड में ग्लोबुलेट सेल बन जाती हैं। और तीसरा होता है प्रोटियोज। यही आपसे एक नंबर में बहुत बार पूछा गया है, आपको यही याद रखना है। चलिए देखिए यहाँ पे इसको, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट में है, इसको आप मोस्ट इंपॉर्टेंट कर सकते हो। तो मोस्ट इंपॉर्टेंट बातें हैं प्रोटियोजेज, ट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन, दो तीन एंजाइम है यहाँ पे, प्रोटियोजेज, ट्रिप्सिन और काइमोट्रिप्सिन। इनका काम क्या होता है कि लार्ज प्रोटीन मालिक्यूल को स्मॉलर प्रोटीन मालिक्यूल में तोड़ देते हैं। अगर आप लार्ज प्रोटीन मालिक्यूल कोई खाते हैं, हार्ड प्रोटीन का कोई मालिक्यूल खाते हैं, तो वो स्मॉलर प्रोटीन मालिक्यूल में तोड़ दिए जाते हैं ताकि बॉडी उसे एब्जॉर्ब कर सके। उसके बाद एक एंजाइम और पाया जाता है जिसका नाम क्या है? न्यूक्लिएज है। और न्यूक्लिएज क्या काम करता है? न्यूक्लिक एसिड को न्यूक्लियोटाइड में बदल देता है। आपने न्यूक्लियस पढ़ा था, न्यूक्लियस में न्यूक्लियोटाइड आपने नाइन्थ में पढ़ा था, तो आप जा करके सेल वाले चैप्टर में इसको रिवीजन कर लीजिए। कह रहा है न्यूक्लिएज एंजाइम न्यूक्लियोटाइड को, न्यूक्लिक एसिड को किस में कन्वर्ट कर देता है? न्यूक्लियोटाइड में तोड़ देता है।
आगे बढ़ते हैं। इंटेस्टाइनल, इंटेस्टाइनल एंजाइम का मतलब हो गया कि आपके इंटेस्टाइन से निकलने वाले एंजाइम, आंत से निकलने वाली कौन कौन से हैं उनके बारे में पढ़ते हैं। तो इंटेस्टाइन से निकलने वाली एंजाइम कौन है? पेप्टिडेज। एक एंजाइम का नाम क्या है? पेप्टिडेज। पेप्टिडेज एंजाइम किसमें तोड़ देती? प्रोटीन को पेप्टाइड, यहाँ पे प्रोटीन कर लो, पेप्टाइड भी रहेगा, सही है। प्रोटीन को किसमें तोड़ देता? अमीनो एसिड में। प्रोटीन के सब कॉन्स्टिट्यूएंट क्या है या प्रोटीन किससे मिलकर बना हुआ है? तो प्रोटीन के कॉन्स्टिट्यूएंट कौन है? अमीनो एसिड। तो प्रोटीन जब भी टूटेगा किसमें टूटेगा? अमीनो एसिड में। तो कह रहा है इंटेस्टाइनल एंजाइम पेप्टिडेज प्रोटीन को किसमें तोड़ देता है? अमीनो एसिड में तोड़ देता है। आगे बढ़ते हैं। सुक्रेज, सुक्रोज को किसमें तोड़ देता है? सुक्रोज, माल्टोज और लैक्टोज। देखो तीनों प्रोडक्ट हैं, ये तीनों डाइसेकेराइड के प्रोडक्ट हैं, बस इसमें एज लगा दो। सुक्रोज किसमें पाया जाता है? शुगर केन के जूस में पाया जाता है। सुक्रोज किसमें पाया जाता है? याद कर लो, डाइसेकेराइड है, ये तीनों डाइसेकेराइड है। सुक्रोज, सुक्रोज, ये है सुक्रोज, और इसी में ओ के जगह ए कर दो, सुक्रेज हो जाएगा। ये ओ है ना, एक सेकेंड, ये ओ है, इसी ओ की जगह पे कर दो तो सुक्रेज एंजाइम हो जाएगा। और सुक्रोज क्या है? ये डाइसेकेराइड का एक प्रोडक्ट है। सुक्रोज किस में पाया जाता है? गन्ने के जूस में पाया जाता है, शुगर केन के जूस में पाया जाता है, ठीक। सुक्रोज एंजाइम, सुक्रोज कहाँ पाया जाता है? एक डाइसेकेराइड है, और कहाँ पाया जाता है? गन्ने के जूस में, यानी शुगर केन के जूस में जो पाया जाता है उसे क्या कहते हैं? सुक्रोज कहते हैं। लेकिन इसे तोड़ने के लिए जो एंजाइम यूज होती है वहाँ पे बस ओ की जगह ए कर दो, सुक्रेज एंजाइम हो जाएगी, और उसे किस में तोड़ देती है? डाइसेकेराइड को मोनोसेकेराइड में। यानी गन्ने का जूस किसमें बदल जाता है? जब, जब आप गन्ने के जूस को पीते हैं तो किसमें बदल जाता है? आपके पेट में जाकर के ग्लूकोज में बदल के आपको एनर्जी देता है, मोनोसेकेराइड यानी ग्लूकोज में कन्वर्ट हो जाता है। माल्टोज शुगर कहाँ पाई जाती है? माल्टोज शुगर पाई जाती है। माल्टोज अगर एक जगह पे ओ कर दोगे तो माल्टोज हो जाएगा, ठीक। लेकिन यहाँ पे माल्टेज एंजाइम काम कर रहा है, तो यहाँ पे देखिए माल्टोज जो है, माल्टोज किसमें पाया जाता है? माल्टोज पाया जाता है जो आपके सीरियल्स होते हैं, अनाज, सीरियल, टीवी सीरियल नहीं, सीरियल मतलब अनाज की बात हो रही है, तो जो अनाज आपके होते हैं वो सभी अनाज में क्या पाया जाता है? माल्टोज पाया जाता है। और लैक्टोज कहाँ पाया जाता है? माँ के दूध में पाया जाता है, चाहे वो गाय भैंस हो या अपनी माँ हो, किसी भी दूध में कौन से एंजाइम पाई जाते हैं, कौन सा प्रोडक्ट पाया जाता है डाइसेकेराइड, तो लैक्टोज पाया जाता है, ठीक। अब इसी लैक्टोज में आपने पढ़ा होगा कि लैक्टोबैसिलस नामक बैक्टीरिया की वजह से पार्चुरेशन होता है, पढ़ा होगा, मिल्क का फॉर्मेशन, मिल्क से कर्ड का फॉर्मेशन होता है, आपने एट में पढ़ा होगा, माइक्रो ऑर्गेनिज्म इन वर्ल्ड में पढ़ा होगा, तो वहाँ पे पढ़ा होगा कि लैक्टोबैसिलस एंजाइम बैक्टीरिया है, जो बैक्टीरिया ग्लू-, ग्लूकोज के दूध के मॉलिक्यूल को पास पास ला देता है, जिससे जम करके क्या बन जाता है, दही बन जाता है। तो यहाँ पे लैक्टोज किसमें पाया जाता है? दूध में पाया जाता है।
और माल्टोज कहाँ पाया जाता है? सीरियल्स में। सुक्रोज कहाँ पाया जाता है? शुगर केन में। अब बात की है कि इस सभी सुक्रोज, माल्टोज और लैक्टोज ये तीनों डाइसेक्राइड है, लेकिन यहाँ पे जो लिखा गया है सुक्रेज लिखा गया है, माल्टेज लिखा गया और लैक्टेज लिखा गया, इन तीनों एंजाइम के नाम लिखे गए हैं। तो ये तीनों एंजाइम डाइसेक्राइड को किस में तोड़ देती हैं? मोनोसेक्राइड में, यानी किस में तोड़ देती हैं? ग्लूकोज में तोड़ देती हैं। सीधे सीधे कहते हैं किस में तोड़ देती हैं? ग्लूकोज में। लाइपेज तीसरी बार आपको मिल रहा है, लाइपेज किसको तोड़ देता है? फैट को फैटी एसिड में, यानी एक ही बार याद करना है, आपका काम हो जाएगा। अब इतने प्रोडक्ट ने इतने प्रोडक्ट थे और इसी तरह से आपके भोजन का क्या होता है? डाइजेशन होता है। अब हम बात आपको रिवीजन करा रहे हैं, फास्ट ट्रैक रिवीजन करिए। हाँ, एक और बचा हुआ है, एक ग्लैंड और है जिसका नाम क्या है उसको भी देख लेते हैं, लीवर। एक ग्लैंड और है, कौन है? लीवर। लीवर से क्या निकलता है? बाइल जूस निकलता है, बाइल जूस निकलता है जो भोजन के डाइजेशन में हेल्प करता है। आपको इतना लिखना है कि लीवर से बाइल जूस निकलता है। लीवर हमारे स्टमक की सबसे बड़ी हमारे बॉडी की सबसे बड़ी ग्लैंड है। लीवर हमारी बॉडी की सबसे बड़ी ग्लैंड है। लीवर से क्या निकलता है? लीवर से बाइल जूस निकलता है जो किसमें इकट्ठा होता है? बाइल डक्ट में इकट्ठा होता है और वहाँ से पैंक्रियाज के माध्यम से कहाँ आ जाता है? स्मॉल इंटेस्टाइन में आ जाता है, जो भोजन के डाइजेशन में हेल्प करता है। क्लियर? आप इसको अपने भाषा में लिख लीजिए। अब आगे बढ़ते हैं। देखिए, सबसे पहले आप देखेंगे सेलेबरी ग्लैंड कहाँ पाई जाती है? माउथ में पाई जाती है। इसका काम क्या होता है? एमाइलेज एंजाइम निकलता है, जो टाइलिन भी कहते हैं, एक स्टार्च के ब्रेकडाउन में हेल्प करता है। दूसरी एंजाइम है आपकी स्टमक है, साथ साथ याद करिए, याद हो जाएगा। स्टम, स्टमक है, दूसरा जो पार्ट है आपका एलिमेंट्री कैनाल का वो स्टमक है। स्टमक से दो ग्लैंड होती हैं, पेप्टिक ग्लैंड और गैस्ट्रिक ग्लैंड। पेप्टिक ग्लैंड से जो एंजाइम निकलती है पेप्सिन होती है, और लाइपेज कहाँ से निकलता है? गैस्ट्रिक ग्लैंड से। पेप्सिन एंजाइम प्रोटीन को डाइजेस्ट कर देता है, किसमें? प्रोटीन को डाइजेशन स्टार्ट कर देता है, स्टार्ट हो जाता है डाइजेशन प्रोटीन का, और लाइपेज की वजह से फैट का डाइजेशन स्टार्ट होता है, लेकिन अभी पूरी तरह से डाइजेस्ट हुआ नहीं, डाइजेशन स्टार्ट हुआ है। पैंक्रियाज मिल जाता है, पैंक्रियाज से जो एंजाइम मिलती है, पैंक्रियाज को क्या कहते हैं? मिक्स्ड ग्लैंड कहते हैं, क्योंकि ये एंजाइम और हार्मोन दोनों का सिक्रीशन करता है। पैंक्रियाज से जो हार्मोन निकलते हैं उसे क्या कहते हैं हम, जो एंजाइम निकलते हैं उसे हम एमाइलेज, लाइपेज, ट्रिप, ट्रिप क्या कहते हैं, प्रोटीएज और ट्रिप्सिन, काइमोट्रिप्सिन कहते हैं तथा न्यूक्लिएज कहते हैं। जबकि हार्मोन दो निकलते हैं जिसका नाम क्या है? ग्लूकागॉन और इंसुलिन। तो पैंक्रियाज से निकलने वाले एंजाइम आपके क्या काम करते हैं? स्टार्च यानी plant polysaccharide, glycogen, animal polysaccharide को किस में तोड़ देती हैं? डाइसेक्राइड में तोड़ देती हैं। लाइपेज फैट को फैटी एसिड में तोड़ देता है। प्रोटियोजेज, प्रो ट्रिप्सिन और काइमोट्रिप्सिन लार्ज प्रोटीन को स्मॉलर प्रोटीन में तोड़ देते हैं। न्यूक्लिएज क्या काम करता है? न्यूक्लिक एसिड को न्यूक्लियोटाइड में कन्वर्ट कर देता है। इंटेस्टाइन से निकलने वाले आपके हैं जो पेप्टिडेज है, जो प्रोटीन को किस में तोड़ देते हैं? अमीनो एसिड में। पेप्टाइड को किस में तोड़ देते हैं? अमीनो एसिड में। सुक्रेज, माल्टेज और लैक्टेज ये तीन एंजाइम किसको तोड़ देती हैं? डाइसैकेराइड को कन्वर्ट कर देती मोनोसैकेराइड में, जबकि लाइपेज फैट को किस में कन्वर्ट कर देता है? फैटी एसिड में। और लीवर से निकलने वाली एक एंजाइम और होती हैं, लीवर से निकलने वाली एक एंजाइम होती है जिसे बाइल जूस कहते हैं। बाइल जूस निकल करके आपके भोजन में डाइजेशन में हेल्प करता है। उम्मीद है कि वीडियो आपको पसंद आया। ये वीडियो अगर पसंद आया तो नीचे डिस्क्रिप्शन में इसके पीडीएफ है, आप पीडीएफ डाउनलोड कर ली, कर लीजिए। साथ में इसके पहले की क्लास आप ज़रूर देख लीजिए। ये क्लास नंबर फाइव है और इसके पहले की जो क्लास है वो क्लास नंबर फोर है। क्लास नंबर फोर देख लेंगे तो इसे आपको समझने में बहुत आसानी होगी। अपने दोस्तों तक पहुंचा दीजिए। फिर हम मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक ले इजाज़त दीजिए। नमस्कार।